नमस्कार दोस्तों तो आज के टाइम पे जो लोग नई कार ले सकते हैं, उनके लिए नई कार लेना कोई बड़ी बात नहीं है। जो लोग इजीली अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए तो कोई भी बड़ी बात नहीं है। लेकिन मज़ा तब आता है जब हम अपनी पुरानी कार को बिल्कुल नई की तरह मेंटेन करके रख सकें, जैसे कि मैं करने की कोशिश करता हूँ और वही सब मैं अपने वीडियोज़ में आपके साथ भी शेयर करने की कोशिश कर सक, करता हूँ कि आप भी कैसे अपनी पुरानी कार को ईज़िली घर पर ही मेंटेन कर पाएँ। जो कि बहुत आसान होता है, मैं सही कहूँ तो आपसे, अगर आप थोड़ा ध्यान देंगे तो जैसे कि इसमें आप देख रहे हैं मैंने जो स्टीयरिंग का कवर होता है ये खुद में ही घर में ही स्टिच किया है। अमेज़ोन से ऑर्डर किया था मैंने, लेकिन जो स्टिच किया है मैंने घर ही पे किया है खुद से। तो आप देख सकते हैं इसमें भी काफ़ी सफाई आई है, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो ये मेरा एक मकसद रहता है कि मैं सब आपके साथ शेयर करूँ। तो जैसे कि आप ये इसमें रैपिंग देख रहे हैं, ये मैंने घर पर ही खुद से करी, ये भी मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था और रैप जो है ये फिक्स मैंने खुद से घर पे ही किया। तो इसके अलावा आप जो हेडलाइनर देख रहे हैं ये ये भी मैंने खुद से ही घर पे किया है कि घर पे जो भी आसानी से अवेलेबल चीज़ें होती हैं उनके हेल्प से आप कैसे घर पे अपनी कार को मेंटेन कर पाएँ। और ये हेडलाइनर क्लीनिंग की प्रोसेस भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा और भी चीज़ें होती हैं जैसे कि कार की ड्राई क्लीन हो गई और मेंटेनेंस की प्रोसेस हो गई, जो जो सब हो, कुछ होता है वो सब कुछ मैंने अपने वीडियोज़ में शेयर किया, आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में जो चीज़ मैं शेयर करने वाला हूँ वो वो है कि जो हमारी जो कार होती है उनके जो दरवाज़ों से होता है वो एक रैटलिंग सी नॉइस आने लग जाती है गाड़ी पुरानी होने के बाद। अगर आपके यहाँ पुरानी गाड़ी है तो आपने भी ध्यान दिया होगा, जो मतलब आवाज़ होती है आते ही रहती है, तो उसको आप चाहें तो घर पे आसानी से ठीक कर सकते हैं। जिनमें जो रबड़ के लगे होते हैं, इनका एग्जैक्ट नाम मुझे नहीं पता, बट आप देखेंगे तो आप आ, को ये आपके कार के फ्रंट डोर्स और ये जो बूट का दरवाज़ा होता है डिक्की का उसमें मिल जाएगा। तो इसको आप एंटी क्लॉकवाइज घुमा लीजिएगा दोनों साइड से और उसके बाद कार का दरवाज़ा बंद करने की कोशिश करिएगा। अगर आपके कार के दरवाजे में डैमेज नहीं है तो आपकी जो रैटलिंग नॉइस होती है कार के दरवाजे की वो काफ़ी हद तक बंद, बिल्कुल कम हो जाएगी या बंद ही हो जाएगी। होनी तो बंद ही चाहिए, लेकिन आप इसको घुमाकर देख सकते हैं कि कितने में ये जो नॉइस है वो जा रही है। तो आप इसको अपने कार के अकॉर्डिंग टाइट कर सकते हैं। और इसके साथ ही ये जो होते ये आपको फ्रंट डोर्स में भी मिल जाएंगे, आगे के जो दोनों दरवाजे होते हैं उनमें भी मिल जाएंगे। अगर वो भी आवाज़ कर रहे हैं, उनसे भी रैटलिंग नॉइस आ रही है तो आप इनको एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं, थोड़ा बाहर की तरफ कर सकते हैं। उससे ये होगा जो स्पेस होगा दरवाजे और गा, गाड़ी की बॉडी के बीच का वो थोड़ा कम हो जाएगा और जो आवाज़ आ रही है, दरवाजे ढीले होने लग जाते हैं पुराने होने के साथ, तो आवाज़ सही हो जाएगी। इसके अलावा जो मैं आपसे अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहा था कि जो कार की मेंटेनेंस होती है वो आप घर पे कैसे कर सकते हैं, तो आप इसमें देख रहे हैं जो ये जो सीट्स होती हैं ये मैंने घर पे ही खुद से क्लीन की है। इसका वीडियो भी पड़ा हुआ है, आप देखना चाहें तो चैनल पर आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा जो कार की बाकी चीज़ें होती हैं क्लीनिंग प्रोसेस, जैसे कि हेडलाइनर, ये मैं थोड़ी देर पहले आपके साथ शेयर कर चुका हूँ कि मैंने कैसे क्लीन किया था, इसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जो बाकी और चीज़ें होती हैं जैसे कि दरवाजे क्लीनिंग या ड्राई क्लीनिंग या डैशबोर्ड क्लीनिंग और बाकी जितनी प्रोसेस होती है मेंटेनेंस से लेकर क्लीनिंग तक की सारी की सारी प्रोसेस जितनी भी होती है, वही मेरा एक मेन मोटिव रहता है कि आप सबके साथ शेयर करूँ और वही मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश भी करता हूँ। तो आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करेंगे।
दोस्तों, यही सब छोटी छोटी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। अगर आपका किसी कार या ऑटोमोबाइल से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कार, बाइक या स्कूटी से रिलेटेड, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जो भी आपका क्वेश्चन होगा मैं कोशिश करूँगा कि उसका अच्छे से जवाब दे पाऊँ। और उसके अलावा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो पर किसी ऐसे ही टॉपिक पर, तब तक के लिए नमस्कार।